हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करते हैं सब मस्त होंगे आज हम आपके लिए फिर से लेकर हाज रहें एक कमाल का वीडियो और यह आज तक का हमारे यूटूब चैनल पे सबसे महेंगा अन्बोक्सिंग वीडियो होने वाला है आज हम बात करने वाले हैं सैमसंग ग्लै घर किन लोग Maeंल पॉन ले ना चाहिए और किन लोगों को यह फोन नहीं लेना चाहि ना चीए सारी 90 कि में बात करें गे भी प्टाव्ट से सुरू करते हैं नमस्कार तोस्त हम हरो में हैं अपने चैनल टैक्नू पंड में तो सबसे पहले मैं आपको बात बात के वह पींद् और लगबग 12 5G band इसके अंदर हमें देखने को मिल पाते हैं, NFC का support इसके अंदर हमें देखने को मिल पाते हैं, और भी चुटर मोटर के लगबग सारे premium segment के specification हमें इस smartphone के अंदर देखने को मिल पाते हैं, मैं बात करते हैं, मैंने यही smartphone क्यों लिया, और दूसरा को smartphone क्यों नहीं लिया, competition बहुत ज़्यादा था, मेरे कोच यहीं था, एक brand value जो कि लंबे टाइम तक मैं 4-5 साल तक यूज कर सकूँ, उसके अंदर कोई दिक्कत ना हो, और एक अच्छा camera with optical image stabilization और waterproof, यह मेरे requirement थी, यह requirement आपके हैं, तो आप definitely इस phone के साथ में जा सकते हैं, और बाकी भी काफी सारे specification काफी features हैं, जो हम इस phone को unbox करते टाइम बात करेंगे, साइड में हमें कुछ भी देखने को यहां पे नहीं मिलने वाला है, अपर भी इसका जो है top है, वो पुरा blank रखा गया है, इस साइड इस Samsung Lexi A53 5G की badging मिल जाती हैं, यहां पे इसकी seal यहां पे देखने को मिल पाते हैं, तो इसे फटा-फट से unbox करते हैं, बोक्स के अंदर सबसे पहले हमें यह मिल जाता है, एक और खाली डबा, इसके अलावादी हम इस phone को रखते हैं, वो एक बार साइड में, और बाकी box contents चेक कर लेते हैं, इसे चेक करने की कुछ जरूत है नहीं, लेकिन फिर भी मैं आपको देते हैं, तो थोड़ा सा और अच्छा होता है, इसके अलावा यह हमें यहाँ पर इसकी type C to type C data cable यहाँ पर देखने को मिल पाती है, यह थोड़ा सा paperwork हमें देखने को मिल पाते हैं, मेरे को लगता है, Samsung Inc. के अंदर भी sortage करना है लग गया है, क्योंकि paperwork भी थोड़ा कम ही है यह पूरा blank है, तो यह हमारे पास आ जाता है, हमारा Samsung Galaxy A53, यह support करता है 25 वोड की charging के साथ में, यह मैं आपको बता दू पहले ही, और इसके अंदर 5000 mh की battery भी हमें देखने को मिल पाते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं, इस phone के design के बारे में, design कैसा हमें यहाँ पर देखने क बगिरा दी गई है, इसकी design वाइस जो दी है, यहाँ पर देखें तो हमें रेक्टेंगल सेप में, चार केमरा का सेट अप यहाँ पर देखने को मिल पाता है, इसके अलवा यहाँ पर हमें जो है, इसके अंदर Samsung sticker देखने को मिल पाता है, यह जो है light blue color है, इसके अलवा black color, peach color, white color, यह भी available है, लेकिन मैंने जो है light blue color चूच के, यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ पर देखने को मिल पाती है, front के अंदर यहाँ पर speaker जो है, वो यहाँ पर आपको दिखाई ही नहीं देंगे, एक यहाँ पर microphone देखने को मिल पाता है, इसके अलवा यहाँ यहाँ पर धेखने को मिल पाती है, इसके अलवा काफी मतलब की अच्छे ताउर तरीके से हां थोड़ा सा rounded है, camera bump जो है वो थोड़ा सा उपर की तरफ निकलावा जो की good है और जो यह camera lenses इनके उपर scratch नहीं होंगे क्योंकि जो bump है उससे lenses थोड़ा सा नीचे की तरफ place किये गए हैं इसके लावा यहां पर हमें एक छोटा सा बिल्कूल चोटा सा में यहां पर camera punch hole cutout यहां पर देखने को मिल पाता है अब चलिए इसको करते हैं फटा फट से ओन ओन करने से पहले मैं आपको कुछ से यहां पर दिखाना चाओंगा यह IP67 waterproof water and dust resistance rating के साथ में आता है तो इसकी सबस फिल है जो इसको water resistance बनाती है यहां पर आपको जो है एक आप यहां पर SIM card लगा सकते है नैनो SIM में आपका लग जाएगा और एक आप micro SD card या फिर SIM card दोनों में से कोई एक सीज यहां पर लगा सकते हैं जिली तो hybrid slot यहां पर हमें देखने को मिलने वाला है पीछे की तरफ हमे जो है इसके अंदर plastic यहां पर देखने को मिल पाते है plastic bag के साथ में आता है matte finish के अंदर है काफी अच्छा premium आपको in-hand feel होने वाला इसके लगे यहां पर बात करें तो यह जो plastic frame आपको देखने को मिल पाते है Corning Gorilla Glass 5K protection इस phone के अंदर आपको देखने को मिल पाते है in-hand feel काफ अच्छा है और ज्यादा बड़ा phone नहीं है अदि आपके हाथ normal size के हैं तो phone आपको ज्यादा बड़ा feel नहीं होगा एकदम से यह one hand use आपके हाथ छोटे हैं तो आपको one hand use के अंदर problem हो सकते है तो चले फटावट से इस phone को on करते हैं और बात करते हैं इसके display के बारे में तो मिल पाता है 800 nits peak brightness हमें इसके अंदर देखने को मिल पाती है और Samsung का display के मामले में कोई जवाब ही नहीं है तो display के लिए तो आप बिल्कुल वेफिक कर रही है काफी अच्छा खासा display हमें यहाँ पर देखने को मिल पाता है 64 MP का primary camera lens हमें यहाँ पर देखने को मिल पाता है 12 MP क ultra wild angle camera lens हमें यहाँ पर देखने को मिल पाता है 5 MP का micro 5 MP का depth sensor हमें यहाँ पर देखने को मिल पाता है फ्रंट में यदि बात करें तो इसके अंदर हमें 32 MP का selfie camera हमें यहाँ पर देखने को मिल पाता है सबसे बड़ी बात है कि आप इसके front camera से और back camera से दोनों से ही 4K 30 fps तक की video recording आप यहां पर कर पाएंगे तो यह हमारा जो फोन है वो ओल्मोट सेटप हो चुका है थोड़ा सा टाइम हो लेगा इसके साथ सबसे बड़ी बात यह है कि इसके अंदर सैमसंग ने कमेंट किया है कि आपको चार मेजर अपडेट देखने को मिल पाएंगे अंडरोइड 12 के ओपर यह स्मार्टफोन अभी फिला लाता है इसके अलावा आपको चार इसके अंदर मेजर अपडेट अंडरोइड अपडेट और मिल पाएंगे तो यानि एंडरोइड 16 तक आप जो इस फोन को आराम से बात करें फोन इन हैंड फिल काफी अच्छा है परफॉर्मेंस भी जो है इसके अंदर हमें एक्सनोस का 1280 जिपसे यहां पर देखने को मिल पाते हैं LPDDR 4X RAM हमें यहां पर देखने को मिल पाते हैं मैंने 8GB वेरियंट यहां पर 6GB वेरियंट भी यहां पर आता है और इसके यहां पर देखने को मिल पाते हैं जो इससे आप अपनी RAM जो है वो डबल कर सकते हैं मेरी फोन की 8GB RAM है तो मैं इसको एजिली इस RAM को 16GB तक यहां पर इंक्रीज कर सकता हूं मेरा इस्टोरेज थोड़ा कम करके ब्राइटनेस जो है इसकी ब्राइटनेस काफी अच्छी आप आप इसकी ब्राइटनेस को अभी मैंने इसकी फुल के उपर किये तो आप इसको देख सकते हैं इसके लावे इस कहले इस मेरे को काफी अच्छा लगा बस कमजोरी एक लगी कि इसके साथ में में चार्जर नहीं आता है और यह सपोर्ट करता है 25 वोड की फार्स यहां पर देखने को मिल पाती है जो कि आपका दो दिन आराम से चलने वाली है दिए इसके कैमरा की बात करें तो यह आपको इसके कुछ UHD 30fps पर भी यह सेट है इसे आप जो है चेंज करके UHD 4K 30fps या फिर जो है आप इसे 1080p HD 30fps पर भी जो है स्विच कर पाएंगे Ultra Wild Angle और Micro Lens भी इसके अंदर में देखने को मिल पाते हैं यह आप जो है देख सकते हैं Wild Angle हो गया इसके अलावा यह जो है आपका Micro Lens और Depth Sensor, Micro Source जो है इसे आप काफी अच्छे क्लिक कर सकते हो तो Camera Sample में और Camera Testing जो है वो आपको आगे वीडियो में देखने को मिल जाएगी तो मैं फटा-फट से इसमें SIM डालता हूं इसके गार्ड वगिरे लगाता हूं उसके बाद में देखता हूं कि यह phone कैसा होने वाला है